पीधंपूर आद्योगिक शेत्र के सेक्टर दो में बुधवार सुभात तांसी और्गनिक केमिकल में अचानक भीशन आग लग गए आग से कंपनी के कारत एक कर्मचारी गंभी रूप से घाल हो गया जिसे इलाज के लिए इंदोर के अमवाई अस्पताल रेफर किया गया है घायल का नाम राम प्रसाद बताया जो रहा है केमिकल प्लांट होने की चलते देखते ही देखते आग ने एक काफे विकरार रूप ले लिया वहीं कंपनी में रखे केमिकल से भरे ग्रमो का लगतार धमा का होता रहा है यहां से आग की बड़ी लपते उठ रही है Chemical Factory में आग की सूचना मिलते ही Fire Brigade की टीम मौके पर पहुची और इस पर काबू करने की कोशिश में जुट गए जानकारों ने बताया कि कमपनी परिसर में ग्रमों में रखे केमेकल की कारण आग पर काबू करने में मुश्किले हो रही है दमकल के आठ से आधे का वहन आग पर काबू करने के प्रयास में जुटे हैं वह पुलस प्रसाशन दोरा एतिहात के तौर पर आसपास की कमपनीयों को खाली करा लिया गया है वह सारे रास्ते बंद कर दिये गए हैं आग बुझाने के प्रयास निरंतर जारी है